हाई फ्रेंड्स मैं साजिदा सुल्तान और आप सभी का मेरे चैनल साजिदा किचन लिए में बहुत बहुत सौगत हैं दोस्तों आज हम बनाएंगे पयास की भजिये बनाने के लिए यहां पे हमने 4 बड़े साइस के पयास को इस तरह से बारिक-बारिक स्लाइस में काट लिया है और एक चमच साबु धनिया लिया है स्वादनुसार नमक एक चमच लाल मिर्स पाउडर हाफ टीस्पून हल्दी पाउडर जीरा आधा चमच और यहां पे हमने बेसन लिया है यह कटोरी से हम देर कटोरी बेसन ले लेंगे तो चली इसे बनाना शुर इसे मसल कर इस तरह से हम डालेंगे और साथी साथ इसमें हम यह जो सुक्षे मसाले लिये थे यह सब डाल देंगे और इन्हें हम अच्छे से पहले मिला लेंगे उसके बाद फिर बेसन लालेंगे देखिए दोस्तों पयाज और नम्मक मसाले डालके संब हमने पयाज को इस तरह से मिला लिये अच्छे से अब हम इसमें बेसन डालेंगे से पानी हमने बिल्कुल्बी नहीं डाला है जरूरत इस तरह से अच्छे से मसलते हुए हमें मिलाते हुए बेशल को मिला लेना है देखिए दोस्तो यह हमारा गुल बनके तयार हो गया इस तरह से हमने आधे चम ज पानी डालके इस तरह शिता गौल बना लिया है तो चलिए अब हम इस तेल गर्म होने के लिए रसे अब इसे फ्राइ कर लेते हैं तो चलिए दोस्तों, अब हम बजी बनाना शुरू करते हैं, तेल हमारा अच्छे से गर्म हुआ है या नहीं, उसे हम पहले चेक कर लेते हैं, तेल अच्छे से गर्म हो गया है, यह हम बहार निकार लेंगे, इस तरह से इन्हें हम पतला पतला करके लाव देंगे, तेल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, अभी हम इसे हलका सा विडिया माश्पर कर देंगे, ताकि जो बजी यह मारे जले नहीं, और अच्छे से फ़च जाएं, तेल हमारे पक चुकी है, आप देख सकते हैं, कलर भी कितना बढ़ी है, इन्हें हम एक प्रेट में निकाल लेटे हैं, इसी तरह से हम सारी भज़िया बना लेंगे, देखिए दोस्तो हमारी बज़िया बनके तयार हो गई है, इस तरह से आप बनाएं अपने घर में, और हमें बताएं, दोस्तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और साथ साथ बेल आइकन को भी दबाएं ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे तो मिलते हैं कि नई वीडियो को से, अल्ला आपीज